चर्की दादरी में किसानों के लिए परिशानी का सबब बने सिवरेस ट्रीटमेंट प्लान के दूशित जल प्रभाव से अब निजात मिलने वाली है। जगवीर सिग ने बताया कि सिवरेस ट्रीटमेंट प्लान के कच्चे बांध अक्सर टूटने की वज़े से किसानों को भारी नुकसान जिलना पड़ता है। जाले बरसाती मौसम को देखते हुए हमने गाउं समर्पूर के लोगों से कुछ समय के लिए पंचायते जमीन देने के लिए कहा है ताकि अस्थाई टेंक बना कर समाधान की आजातर तो अगर गाम चाहेगा तो हम इसको यहां सिफ्ट कर देंगे तब तीकि साब बोल रहे हैं कि जो एक वो लाइन दबा रहे हैं वो आगे चली जाए बचिस्ति किलोमेंटर की लाइन हो उसका भी काम सुरू कर रहे हैं सामने का यह जैसे सेर में पूरे में कई बर्सों की समस्या है यह सीवरेज की और नेचुरल फ्लो के हिसाब से पानी आगे जाना पड़ेगा तो उसके लिए जो भी 20-30 किलोमेटर लेंट का जहाजा साइड में जहां भी में ड्रेन में क्योंकि आसपास ड्रेन है नहीं सेर क वहां पर जाने के लिए अभी तो टेंपरेरी हमने कुछ यहां अरेंजमेंट करना पड़ेगा एक बार जो ट्रीटेड पानी होगा प्रोपर जिसमें स्टीपी भी अभी प्रोपर्ली फंक्सनल लिए तो ऐसी जाव को इनको आज हमने उसका जाई-जा लिया है समंधित को इस समस्या से निजात मिले अटलिस्ट फाइव एमेल डिगा यहां पर आके टेंपरेरी है यह कोई पर्माने मेजर हम करने जा रहे है इसके साथ के साथ एसी जाब को हमने यह भी बोला कि इसके एस्टिमेट्स तयार करवा के और सरकार को जमा कर रहे हैं तो कोई भी स्की कि में संबाव हो तो मानिया विदाय के थुरू और अन्य जनपर्दीजियों के थुरूए दिये समस्या अगे से सरकार से फंड सेंक्शन हो जाए तो जल्दी से जल्दी इस पर काम भी सुरू हो जाए